इनके सर पर जो है जौ जम गया है। देखिए ये 11 दिन से जौ जम गया है। अच्छा ये जौ कितने दिन से सर के ऊपर जम रहा है आपके?
जी ग्यारह दिन से है और इकतालीस दिन तक आगे इकतालीस दिन तक रहेगा। कि मिट्टी हमने जटा के ऊपर मिट्टियाँ रखी हैं और मिट्टियाँ जो है कि जब पानी डालते हैं तो वो जटा तक जाती हैं धीरे धीरे धीरे।
हाँ। तो सोने में उठने में बैठने में इन तमाम चीजों में दिक्कत नहीं होती आपको?
जी कठिनाइयाँ तो होती हैं यही कठिनाइयों को बोलते हैं हठ योग।
और हरियाली आ गई मतलब देखिए सर के ऊपर बाल की जगह हरियाली है। और यूपी के मिर्जापुर से आकर एक बाबा यूपी के मिर्जापुर से आकर एक बाबा नालंदा बिहार में हठ योग पर बैठ जाते हैं और इन्होंने हठ योग की साधना कर रहे हैं। देख सकते हैं और इनके सर पर जो है जौ जम गया है। देखिए ये 11 दिन से जौ जम गया है और इनके सर से ही जौ की खेती जैसे होती है वैसे जौ उपज रहा है। और ये जौ कब तक रहेगा, बाबा हठ योग पर क्यों है, मिर्जापुर इनको क्यों नहीं भाया, ये नालंदा क्यों चले आए, इसी विषय पर हम बात करेंगे। बाबा जय श्री राम, जय शंकर।
जय शिव शंकर सरकार जय शिव शंकर।
कौन से साधु हैं आप?
हम नाथ अखाड़े से हैं।
नाथ अखाड़े से, अवघड़ बाबा हैं।
जी अवघड़।
अच्छा तो ये जौ का है जमा लिए हैं सर के ऊपर अपने आप?
जी हठ योग है और हम हठ योग में बैठे हैं।
हम्म हठ योग पर है आप।
जी जी।
अच्छा ये जौ कितने दिन से सर के ऊपर जम रहा है आपके?
जी ग्यारह दिन से है और इकतालीस दिन तक आगे इकतालीस दिन तक रहेगा टोटल इकतालीस दिन तक।
तो इस, ये उपजाए हैं बीज डाल के या अपने आप स्वतः उपज गया?
जी नहीं बीज इसमें डाला गया है बढ़िया संकलित संकल्पित करके और इसमें मिट्टी शुद्ध मिट्टियाँ डाल करके बीज को जो है कि बोया गया है और ये इकतालीस दिन तक रहेगा।
हाँ हाँ हाँ। मतलब कब तक रहेगा? इकतालीस दिन तक।
जी इकतालीस दिन तक रहेगा।
तो इसमें क्या फल भी आने के आसार हैं?
जी नहीं फल तो इकतालीस दिन के अंदर नहीं आ सकते कारण ये कि कोई भी पौधा अपने समय से ही फल देता है तो फल के लिए तो कम से कम तीन महीने तक हमको रखने पड़ते हैं।
हाँ। अच्छा ये बताइए, इस पे जो जम गया है आपके, तो सर से ही निकला है या आपने मिट्टी रख रखी है या उसका जड़ का प्रभाव जो है जटा में भी हो गया है?
जी मिट्टी का जो है कि मिट्टी हमने जटा के ऊपर मिट्टियाँ रखी हैं और मिट्टियाँ जो है कि जब पानी डालते हैं तो वो जटा तक जाती हैं धीरे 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 फिसल के और जटाएँ के अंदर तक जो है कि जड़ हो जाते हैं।
हाँ। जी अच्छा इसमें जो है उर्वरक खाद वाद भी देते हैं?
नहीं कोई नहीं नेचुरल प्रकृति का चीज़ है बस केवल हवा और पानी मिलता है इस चीज़ को।
आप पानी देते हैं और हवा देते हैं, तो ये 24 घंटा आपके सर पे रहता है, तो सोने में, उठने में, बैठने में, इन तमाम चीजों में दिक्कत नहीं होती आपको?
जी जी जी। जी कठिनाइयाँ तो होती हैं यही कठिनाइयों को बोलते हैं हठ योग।
हाँ।
जब तक हम अपने जीवन को कठिनाइयों की परिस्थिति में नहीं लाएँगे तब तक हमें नहीं समझ में आता कि हम एकाग्रचित हो पा रहे हैं या नहीं।
हाँ। जी।
तो हमने थोड़ा अपने आप को कंट्रोल करने के लिए ये हठ योग किया और कुछ तो हमारे नारायण से ये हठ है कि जब तक रघुनाथ जी का कथा इस प्रांगण में बढ़िया नौ दिन का रामचरित मानस का पाठ और कथा प्रवचन न हो तब तक आनंद नहीं आएगा।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए थोड़ा रघुनाथ जी से प्रीत है और इस प्रीति के कारण हमने उनसे हठ किया है कि रघुनाथ जी आपकी कृपा होगी तो हमने ये जौ बोया है और आप हमें इस हठ का पूर्ण फल देंगे अपनी कथा को सुना करके।
अच्छा तो आ, ये बताइए महाराज जी जैसा आप इकतालीस दिन ऐसे रहने वाले हैं तो इकतालीस दिन तक तो सर से आप स्नान करेंगे नहीं?
जी। जी नहीं, गर्दना के नीचे नीचे स्नान कर लेते हैं, गर्दन के नीचे नीचे।
अच्छा ये आप मलमूत्र का त्याग करने जाते हैं मैदान जाते हैं तो जो है ये अशुद्ध नहीं होता है?
जी शुद्ध अशुद्ध होता है, फिर आकर के हम स्नान करते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा महाराज जी कितना पढ़े हैं आप?
जी। जी हमने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया 2011 में महात्मा गांधी काशी विश्वविद्यापीठ से।
हम्म। आ, अच्छा आप मिर्जापुर के रहने वाले हैं।
जी प्रॉपर मिर्ज़ापुर।
तो आप यहाँ नालंदा के छोटे से गाँव में क्या करने आ गए?
जी ऐसे ही अब देश है साधु का तो साधु तो भ्रमण करते हैं, भ्रमण करते करते जहाँ इच्छा रुक जाती है वहाँ रुक जाते हैं, फिर मन करता है फिर वहाँ से चल देते हैं।
आ, आप एक शिक्षित हैं पढ़े लिखे आपने बताया बीए आपने किया ग्रेजुएशन किया है। जिस उम्र में आपको माँ बाप का आ, की सेवा करनी चाहिए थी माँ बाप आपसे अपेक्षा कर रहे हैं कि मेरा बेटा मेरी सेवा करेगा उन्होंने इसीलिए आपको पाल पोस कर इतना बड़ा किया आप साधु बन गए हैं। क्यों?
देखिए अपने जीते जागते सरकार कोई भी माँ बाप ये नहीं चाहता कि हमारा पुत्र साधु बने, सब यही अपेक्षा करते हैं डीएम कलेक्टर एसपी बने।
हम्म हाँ।
और हमारे माँ बाप हमको जीवन में पहले ही महर्षि ज्ञान योगी विश्व वैदिक विद्यापीठ गुरुकुल में थोड़ा दिन के लिए डाल रखा था, तो मंत्र और संगति का ऐसा प्रभाव पड़ता है कि वो प्रभाव हमें खींच करके ये साधु संगति में लेके आया।
हम्म। तो आपके माँ बाप को आपकी ज़रूरत नहीं है क्या?
जी हम दो भाई थे, अभी तो एक साधु बन गए तो ज़रूरत तो एक भी पूरा कर सकता है।
हम्म। आपको नहीं लगता है कि उन्होंने उन जितना मेहनत उन पर किया था उतना मेहनत आप पर भी किया है तो आपका भी कर्तव्य बनता है कि माँ बाप की सेवा करें।
जी।
आप आ, साधु जीवन में भी रहकर वहाँ पर सेवा कर सकते थे।
जी अगर देखिए साधु जीवन में क्या है कि कभी भी मोह जो है, माँ का जो ममता होता है वो तो बहुत गहरा और बहुत ऊंचा होता है, तो वो ममता छूट नहीं सकता।
हम्म
अगर हम उनसे दूर रहते हैं तो उन ममताओं से थोड़ा दूर हो जाते हैं और हमें समाज की सेवा करने में पूर्ण रूप से मन और अधिकार, मतलब मन हमारा पूर्ण रूप से समाज के प्रति हो जाता है।
हम्म। आ, साधु जीवन कब से आपने धारण किया?
साधु जीवन हमने सरकार आज से पाँच साल पहले इकतीस तारीख बारह महीना 2019 में शिक्षा ग्रहण किया, दीक्षा लिया था नाथ अखाड़े से।
हम्म। नाथ अखाड़े से आप जुड़े। आ, देख सकते हैं मित्रों साधु के वेश में है पूरी तरीके से और संत है। देखिए इनके सर के ऊपर सबसे बड़ा आकर्षण का केंद्र तो यही है कि इनके सर के ऊपर जौ जम गया है और जौ जो है ये इकतालीस दिन तक रहने वाला है। इसकी सेवा जो है प्रॉपर ये करेंगे और हरियाली आ गई मतलब देखिए सर के ऊपर बाल की जगह हरियाली है और ये कहीं ना कहीं इसे हठ योग कहते हैं। हठ जो है तोड़ेंगे जब आपका जितना दिन का आपका संकल्प है उतना दिन पूरा हो जाएगा तो।
जी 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 इकतालीस दिन के बाद गंगा स्नान करेंगे और हथ तोड़ेंगे, फिर कन्याओं को प्रसाद वितरण कराया जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म।
जी।
महाराज जी आ, जो है यहाँ आने में बड़ा समस्या हमको महसूस हुआ।
जी ये तो हमारे बिहार राज्य के राजनेताओं का सहयोग है कि समस्या से जो है जूझना पड़ता है।
हम्म।
अगर इनका सहयोग सही रहे तो हर समस्या का समाधान कर दें ये तो।
अच्छा आ, सही कह रहे हैं और देख सकते हैं जौ है और इसके ऊपर कितना पानी डालते हैं सुबेरे शाम?
सुबह में पाँच चुल्लू पानी डालते हैं और शाम को पाँच चुल्लू।
आ, सर के ऊपर ठंडक पहुंचती होगी तो सर्दी जुकाम खांसी बुखार का भी समस्या होता होगा आपको?
यही हठ ऐसा चीज़ है जो प्रकृति से भी लड़ सकता है।
हम्म।
तो वो क्षमता केवल साधुओं में होता है सरकार, प्रकृति से लड़ने की क्षमता।
हम्म। हम्म।
अगर आपको ठंडी में बोला जाए कि ऐसे रहिए तो आप नहीं रह सकते हैं, कहीं ना कहीं आपको ऊनी कपड़ों की ज़रूरत पड़ती है।
हम्म।
लेकिन साधु ऐसे होते हैं जो हठी होते हैं और उनको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती।
हम्म। हमारा देश ऋषि मुनियों का देश है, यहाँ पर बड़े बड़े तपस्वी हुए हैं और तपस्या कर कर उन्होंने बहुत सारी चीजों पर जीत हासिल किया है। और एक ऋषि मुनि जो मिर्जापुर से आए हैं, माँ विंध्यवासिनी की नगरी विंध्याचल से, और मिर्जापुर से आकर नालंदा में जो है हठ योग पर बैठे हैं। इनके आकर्षण, इनके सर पर जो जौ जम गया यह आकर्षण का केंद्र है और ये जौ जो है ये इकतालीस दिन तक रहने वाला है। एक लौरिया बाबा जिनके शरीर में आपको देखकर लगेगा कि जान नहीं है, लेकिन साधु संत हैं और अपने हठ योग को आगे बढ़ाते हुए आप देख सकते हैं सर के ऊपर जौ जम गया है। इससे पहले भी कुछ उपजाए थे।
जी नहीं।
अच्छा, जौ के अलावा भी कुछ उपज सकता है क्या?
जी बहुत ऐसे अनाज हैं जैसे चना और गेहूँ और आपका गांजे का पेड़ भी उपज सकता है।
हम्म। हम्म। हाँ।
जी।
आ, आ, जो है मिट्टी उट्टी इसके ऊपर जमा रहता है।
जी मिट्टी नहीं डालेंगे तो भी थोड़ा जैसे जौ और अंकुरित होने वाले आपका चना और गांजे का बीज ये भी डाल देंगे तो हो जाएगा पानी के सहारे।
चलिए। हम्म। चलिए महाराज जी, आप हमसे जुड़े, बात किए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी ओम नमः शिवाय, जय श्री शंभू सरकार।
चलिए महाराज जी थे और इनसे हम बात कर रहे थे। यहाँ पर इनको बहुत सारे लोग देखने आ रहे हैं क्योंकि इनके सर के ऊपर जौ है और ये जौ जो है इन्होंने हठ योग के लिए जम उपजा कर यानी जमा कर रखा है। बाकी आप क्या सोचते हैं इनके बारे में कमेंट में अपनी राय जरूर दें। जय हिंद।